दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा वाक्य सुनाने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप हैरान रह जाएँगे कि बकरी के पेट में से जो निकला उसे देखकर पूरे गाँव के होश उड़ गए। इसी वजह से आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक करने के साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, ये पुराने वक्त की बात है। किसी गाँव में एक गरीब औरत रहती थी। शौहर का इंतकाल हो चुका था। मेहनत मजदूरी करके अपना और अपने बेटे का वो पेट पालती थी और बाप की सरपरस्ती से महरूम लड़का आवारा लड़कों की सोबत में पड़ गया था। दिन भर मोहल्ले के निकम्मे निखट्टू लड़कों के साथ गली में गुल्ली डंडा खेलता और वहीं मचाता रहता। माँ बेचारी मेहनत करके हलकान हो जाती और जवान बेटा जो था न काम न काज दुश्मन अनाज का। गाँव के सभी बड़े उसे बुरा भला कहते, समझाते, लेकिन उसके कान पर जू तक नहीं रेंगती थी। तो खुदा का करना ऐसा हुआ कि एक दिन उसकी माँ बीमार पड़ गई। ऐसे बुखार चढ़ा कि होश ही न रहा। तो ऐसे में काम पर क्या जाती? और हुआ ये कि घर में खाने के लाले पड़ गए, फाके होने लगे। दवा दारू तो दूर की बात है, पेट में डालने के लिए रोटी तक नहीं था। एक दो वक्त तो पड़ोसियों ने खाना दे दिया, लेकिन बस्ती गरीबों की थी। हर एक अपनी रोजी रोटी के लिए खड़ा रहता था। तो इसी वजह से दूसरे उनको कितने दिन खिलाते। माँ ने बेटे को, जिसका नाम करमू था, बैठकर समझाया, बेटा यूँ कब तक काम चलता रहेगा? कब तक तुम्हारी बीमार माँ तुम्हें घर बिठाकर खिला सकती है? अल्लाह के करम से तुम जवान आदमी हो, कोई काम धंधा क्यों नहीं करते? कितनी शर्म की बात है, जिस औरत का जवान बेटा हो और वो दूसरों से उधार मांगती रहे। आज तो मैं पड़ोस से आटा मांग कर लाई हूँ, लेकिन रोज रोज ना कोई उधार देगा और ना ही मैं घर घर जाकर हाथ फैलाऊँगी। बीमारी ने मुझे तोड़कर रख दिया है। अभी कुछ रोज मैं मजदूरी करने के काबिल भी नहीं हुई हूँ और फांकों ने हमारी कसल निकाल दी है। अगर तुमने कोई काम धंधा नहीं किया तो कल से घर में चूल्हा नहीं जलेगा। ये बात करमू की समझ में आ गई। जिस दिन से माँ बीमार पड़ी थी, पेट भर के रोटी भी नहीं मिली थी। तो वो कहने लगा कि अच्छा माँ, आज मेरे लिए चार रोटी पकाकर रुमाल में बाँध दो, मैं काम की तलाश में जाता हूँ, कुछ ना कुछ लेकर ही आऊँगा। इतना सुनते ही माँ खुश हो गई। पड़ोस से जो आटा उधार लाई थी उसकी उसने चार रोटियाँ एक प्याज के साथ रुमाल में बाँध दी और मियाँ निखट्टू चल पड़े कमाई करने। खेतों में पहुँचा तो वहाँ लोग काम कर रहे थे। हर आदमी मशरूफ नज़र आ रहा था। नई फ़सल बोने के लिए खेतों में गड़ाई चल रही थी। उसने किसान से जाकर पूछा, मेरे करने का कोई काम हो तो बताइए। किसान बोला कि काम ही काम है, गड़ाई हो रही है, तुम भी लग जाओ और शाम को अपनी मजदूरी लेकर हँसी खुशी घर चले जाना। करमू कहने लगा कि लेकिन मुझे तो ये काम आता ही नहीं है। किसान बोला कि काम तो करने से आता है बेटा, कोई माँ के पेट से काम सीखकर तो नहीं आता। करमू ने कहा कि लेकिन काम तो मुझसे होगा नहीं, मेरे सारे हाथ गंदे और कपड़े मिट्टी में रौंदे जाएँगे। किसान ने कहा कि तुम्हें आगे कुछ करना ही नहीं है, मुफ़्त के खाने की जो पड़ी है। वहाँ से आगे बढ़ा तो करमू ने देखा कि गेहूँ से भूसा अलग किया जा रहा था।
बहुत से लोग काम कर रहे थे। करमू ने मालिक से पूछा कि चचा कोई काम मिलेगा? कोई खेतों का काम? मालिक बोला कि क्यों नहीं मिलेगा? हम तो मजदूरों की तलाश में हैं। चलो तुम भी लग जाओ, दो रुपया मजदूरी दूँगा। करमू ने थोड़ी देर काम किया और जब भूसा आँख नाक में घुसने लगा तो खांसी आ गई। जाकर सर और मुँह झाड़ा और आँखें साफ़ की। पानी पिया और बोला कि लाना था ऐसे काम पर, मुझसे काम नहीं होगा, मेरी तो आँख नाक ही एक हो गई। मालिक ने बुरा भला कहकर उसे वहाँ से भगा दिया। तू क्या नवाब है? जा, नवाबों वाले काम कर। तो ऐसे में करमू आगे बढ़ा और जंगल शुरू हो गया। जंगल में पेड़ों की कटाई का काम चल रहा था। बहुत से लोग पेड़ काट रहे थे। कुछ लोग कटे हुए दरख्त उठाकर एक तरफ़ ढेर करते जा रहे थे। करमू ने ठेकेदार से पूछा कि भैया, मैं काम की तलाश में हूँ, कोई काम हो तो बताइए। ठेकेदार ने कहा कि काम तो बहुत है, अभी कई दरख्त गिराने हैं, कटे हुए दरख्तों की शाखें काटनी है और दरख्तों को बैलगाड़ियों पर लादना है। तुम जवान आदमी हो, कुल्हाड़ी उठाओ और पेड़ काटो, अच्छी मजदूरी मिलेगी। तो करमू कुल्हाड़ी उठाकर बड़ी देर तक सोचता रहा और फिर उसने बोला कि भाई, ये काम तो हमसे नहीं होगा, कभी कुल्हाड़ी चलाई ही नहीं है मैंने, कोई और काम हो तो बताओ। ठेकेदार ने कहा कि कुछ पढ़े लिखे हो, हमारा मुंशी नहीं आया है, वो खाता लिखते और कटे हुए दरख्तों का अंदाज करते हैं, तो तुम ये काम कर लो। तो करमू बोला, अरे ये भी कोई करने का काम है? वो आदमी गुस्से से बोला, भाई अगर तुम पढ़े लिखे हो तो शहर में जाकर बाबू की नौकरी क्यों नहीं करते? ठेकेदार ने उससे डांट कर बोला कि चल भाग यहाँ से निखट्टू निकम में, इतने काम तुझे बता दिए, काम तुझे करना ही नहीं है, चल निकल यहाँ से। तो करमू हाथ झाड़ते हुए जंगल में अंदर की तरफ़ चला आया और दूर निकल गया। दोपहर हो रही थी और धूप भी बड़ी तेज थी और उसको भूख भी ज़्यादा लगी हुई थी। करमू ने एक पुराने कुएँ के किनारे बैठकर रोटी का रुमाल खोला और ख्याल आया कि आज अम्मा ने पड़ोस से आटा उधार लेकर रोटी बनाई थी, अगर चार रोटियाँ खा ली तो रात को भूखे पेट ही सोना पड़ेगा। तो कुएँ की मुंडेर पर बैठकर हिसाब किताब करने लगा कि एक खाऊं या दो खाऊं या तीन खाऊं या चारों ही खा जाऊँ। तो वो बार बार यही दोहराया जा रहा था। वो एक पुराना सा वीरान कुआँ था और यहाँ कोई आता जाता भी नहीं था। उस कुएँ में चार परियाँ रहती थी। उन्होंने सुना तो वो भी सोच में पड़ गए कि आज पता नहीं यहाँ पर कौन आ गया है जो हमारा भी बाप है और हमें खाने की बात कर रहा है। यकीनन ये कोई बहुत बड़ा तगड़ा सा जिन या दियो होगा। वो चारों बेचारी डरते डरते बाहर आई और बोली कि देव महाराज, हमें मत खाइए, हमें आप जो भी हुक्म देंगे हम वो करेंगे। करमू की मोटी अकल में ये बात आ गई कि उन परियों को कोई गलत फहमी हुई है। करमू बोला कि हम तुम्हें ज़रूर खाएँगे, हमें बड़ी भूख लगी है। तो ऐसे में परिया जो थी वो थर थर कांपते हुए बोली, रुकिए, हम आपके लिए खाने का इंतज़ाम करती है। वो अंदर कुएँ में गई और एक बड़ा सा पतीला निकाल कर ले आई और कहने लगी कि ये लीजिए, ये जादू का पतीला है। जब आप कहेंगे कि भरजा अल्लाह के नाम पर, तो पुलाव जर्दे से ये पतीला आधा गर्मा गर्म पुलाव और आधा जर्दे से भर जाएगा। करमू ये सुनकर बड़ा खुश हुआ और फ़ौरन जर्दे पुलाव पर टूट पड़ा। जितना खा सकता था उसने खाया, बाकी उसने वहीं फेंक दिया और वहीं पर लंबी टांग फैलाकर सो गया।
शाम को आँख खुली तो घर की याद आई कि जंगल में रास्ता भटक गया है। तो ऐसे में वो दूसरे गाँव जा पहुँचा और वहाँ पर एक सराय में रात को रुकने का फैसला किया। पैसा तो उसके पास था नहीं। सराय के मालिक ने कहा कि रात को रुकने का किराया देना पड़ेगा। करमू ने कहा कि हम किराया नहीं देंगे, बल्कि रात को तुम्हारे यहाँ जितने भी मुसाफिर रुकेंगे, उन्हें खाना खिला देंगे। तुम खाना मत पकाना। सराय के मालिक ने सोचा कि अजीब पागल आदमी है, एक खाली पतीला लेकर आया है और सारे मुसाफिरों को खाना खिलाने की बातें कर रहा है। उसने भी खाना नहीं पकाया और सोचा कि जब रात को खाना नहीं खिला पाएगा तो दो चार लातें मारकर उसे बाहर निकाल दूँगा। रात हुई और खाने का वक्त हुआ। करमू ने हुक्म दिया कि थोड़ी सी ज़मीन पाक मिट्टी से लेपो और उसके बाद बोलो कि खाने के लिए तैयार हो जाओ। लेकिन ये क्या? करमू ने पतीला इस लिपी हुई ज़मीन पर रखा और बोला कि आए पतीले अल्लाह के नाम पर भर जा। और पतीला फ़ौरन पुलाव और जर्दे से भर गया। सराय का मालिक तो हैरान रह गया। सारे मुसाफिरों ने पेट भरकर पुलाव जर्दा खाया और बचा हुआ उठकर सुबह के लिए रख दिया। अब तो सराय के मालिक ने मियाँ करमू की बड़ी खातिर मुदारित की। उसे खासतौर पर अपने कमरे में आरामदेह बिस्तर पर सोने के लिए जगह दे दी। करमू तो खुशी से फूल कर कुप्पा हो गया था और ख्वाब खरगोशी के मज़े लेने लगा और उसकी जगह उसी की तरह एक आम पतीला रख दिया गया। सुबह जब करमू उठा तो सराय के मालिक ने रात के पुलाव जर्दे का नाश्ता कराया और रुखसत करते हुए बोला, मियाँ जी फिर आना, आप तो बड़े अच्छे आदमी हो। करमू खुशी खुशी पतीला लेकर घर पहुँचा। अम्मा परेशान बैठी थी कि पहली बार कमाई करने निकला है, न जाने कहाँ अटक गया होगा। खैर, जैसे ही बेटे की शक्ल नज़र आई तो इत्मीनान हुआ, लेकिन उसके हाथ में बड़ा सा पतीला देखकर उसे गुस्सा भी आ गया कि घर में नहीं है दाने और मियाँ चले भुनाने। इस पतीले में क्या मैं अपना सर पकाऊँगी? लाया तो भी क्या लाया? करमू ने कहा कि अरे माँ, तुम खुश हो जाओगी, ऐसी चीज़ लाया हूँ जो रोज पूरे गाँव में दावत करती फिरोगी। तुम बस इतना सा काम करो कि थोड़ी सी ज़मीन को मिट्टी से लेप दो। उसकी माँ की समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा था। बकते झुकते उठकर मिट्टी से उसने ज़मीन लेपी। मियाँ करमू ने उस पर पतीला रखकर कहा कि आए पतीले अल्लाह के नाम पर भर जा, पुलाव जर्दे से। लेकिन पतीला तो वैसे का वैसा खाली पड़ा रहा। करमू हैरान और परेशान रह गया कि ये क्या हो गया। रात को तो सभी को इसी में पका हुआ खाना खिलाया था। अब जब अम्मा के सामने सुरखरू होने का मौका मिला तो पतीले ने धोखा दे दिया। उसने बहुत कहा कि भर जा जर्दे पुलाव से पतीला, लेकिन कुछ नहीं हुआ। अम्मा ने अपना सर पीट लिया कि कैसा पागल लड़का है तू, कहीं पतीले भी पुलाव जर्दे से खुद ब खुद भरते हैं। अब इतने बड़े पतीले का मैं क्या करूँ? पकाने को चुटकी भर अनाज नहीं है और तुम दस सेर का पतीला उठाए चले आ रहे हो। खैर, अम्मा ने महाराज के यहाँ पतीला गिरवी रखवा दिया और जो पैसे उसे मिले उनसे आटा दाना खरीद लाई।
उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि यह माजरा क्या है। उसने तय किया कि वो फिर से उसी कुएँ पर जाकर बैठेगा और उन्हीं परियों को फिर से आजमाएगा। चुनाचे अगले दिन उसने फिर से अपनी माँ से फरमाइश की कि चार रोटी पका दो, मैं कमाई करने जाऊँगा। अम्मा ने फिर से चार रोटियाँ पका दी और तहकीक की कि जिसके घर काम करता है, वहाँ से कोई ढंग की चीज़ लेकर आना और इसी तरह कोई देगचा उठाकर मत लाना। बेचारी माँ समझी थी कि बेटा किसी के घर में काम करने लगा है और उन्होंने उसको ये पतीला दे दिया होगा। करमू सीधा उस कुएँ के पास पहुँचा और मुंडेर पर बैठकर फिर से कहने लगा कि एक खाऊं, दो खाऊं या तीन खाऊं या चारों ही खा जाऊँ। इसी तरह से वो विरद करने लगा। फिर चारों परियाँ डरी सहमी बाहर निकली और उन्होंने कहा कि आप हमें मत खाइए, आज ये मेमना ले जाइए और जब आप कहेंगे ये सोने चांदी की मेघनियाँ कर देगा। करमू बोला कि तुम झूठ बोलती हो, तुम्हारे पतीले ने एक मर्तबा के बाद पुलाव जर्दा ही नहीं दिया, उसे हमने फेंक दिया है। परियों ने हैरत से एक दूसरे की तरफ़ देखा और कहा कि आज आप इसे ले जाइए, ये कभी धोखा नहीं देगा, आपका घर सोने चांदी से भर जाएगा। तो करमू हंस में मामूल सो गया। शाम को उठा तो मेमना लेकर फिर उसी सराय में रात गुजारने पहुँचा। सराय का मालिक बोला कि आप तो बड़ा ही खूबसूरत मेमना लेकर आए हैं। करमू बोला कि कोई आम बकरी का बच्चा नहीं है, ये सोने चांदी की मेघनियाँ करता है। सराय के मालिक ने मज़ाक उड़ाया, अरे मियाँ जी, ये कैसी बातें करते हैं आप, क्या तुम बेवकूफ़ बना रहे हो? बकरी का बच्चा भी कोई सोने चांदी की मेघनियाँ करता है? करमू को बहुत गुस्सा आया और फिर उसने कहा, इधर देखो। उसने मेमने से कहा कि कर दे सोने चांदी की मेघनियाँ। तो उसी वक्त मेमने ने सोने चांदी की मेघनियाँ कर दी और ये देखकर सबकी आँखें फटी की फटी रह गई। करमू ने दरियादिली में सारे सोने चांदी की मेघनियाँ मालिक और मुसाफिरों में बांट दी और ये सोचकर कि मेरे पास तो मेमना है, जब चाहूँगा सोना चांदी की मेघनियाँ हासिल कर लूँगा। रात को करमू मेमने को अपने पलंग के पाए के साथ बांधकर सो गया और सराय का मालिक तो ताक में ही था कि जैसे ही करमू सोया, उसने कमाल होशियारी से मेमना खोल लिया और उसकी जगह उसी शक्ल का इतना ही बड़ा मेमना बाँध दिया। अगले रोज करमू मेमने को लेकर अम्मा के पास पहुँचा। करमू की गोद में मेमने को देखकर अम्मा ने सर पीट लिया। पत्थर पड़े ऐसी अक्ल पर। अरे बेवकूफ़, यहाँ अपने खाने के लाले पड़े हुए हैं और तू इस बकरी के बच्चे को उठा लाया है। इसे कहाँ रखेगा और क्या खिलाएगा? कोई ढंग की चीज़ नहीं ला सकता? तो उसने कहा कि अम्मा, ये कोई मामूली बकरी का बच्चा नहीं है, ये तो हमारे घर को सोने चांदी से भर देगा। ये सोने चांदी की मेघनियाँ करता है। तुम ठहरो, मैं अभी दिखाता हूँ। उसने बकरी के बच्चे को खड़ा करके कहा, कर दे सोने की मेघनियाँ। लेकिन बकरी के बच्चे पर कोई असर नहीं हुआ। करमू ने उसे एक दो झापड़ रसीद किए तो उसने असली वाली काली काली मेघनियाँ कर दी। अम्मा ने दो धमूके करमू को लगाया और बोली कि क्या अकल बेचकर खा गया है? तू क्यों मेमने को मार रहा है? कभी किसी बकरी ने भी सोने चांदी की मेघनियाँ की है?
करमू की उलझन उरूज पर थी कि ये क्या हो रहा है। सराय में तो सब कुछ ठीक ठाक रहता है, लेकिन जब मैं घर आता हूँ तो जादू खत्म क्यों हो जाता है? बहुत सोचने के बाद करमू ने अम्मा से कहा, आज चार रोटी और पका दे और आज मैं ज़रूर कोई काम की चीज़ लेकर आऊँगा। अम्मा ने बुरा भला कहते हुए बकरी का मेमना पड़ोसी के हाथ बेच दिया और आटा ले आई और बच्चे के लिए चार रोटियाँ और थोड़ी सब्ज़ी रुमाल में बाँध दी। करमू फिर से वही कुएँ की मुंडेर पर जाकर बैठ गया और कहने लगा कि एक खाऊं या दो खाऊं या तीन खाऊं या फिर चारों ही खा जाओ। उसके विरद करने पर परिया डरती डरती बाहर निकली। अब की बार उन्होंने करमू को एक जादू की छड़ी दी और कहा कि अगर तुम इस छड़ी को अपने झोपड़ी पर घुमाओगे तो तुम्हारा झोपड़ा एक आलिशान मकान में बदल जाएगा। शाम को करमू छड़ी लेकर सराय पहुँचा और सराय का मालिक चिकनी चुपड़ी बातें करने लगा और बातों बातों में पूछने लगा कि भैया जी, आज क्या लाए हो? बेवकूफ़ करमू को सराय के मालिक पर जरा भी शक नहीं था। उसने फ़ौरन कहा कि आज तो मैं एक ऐसी चीज़ लाया हूँ कि तुम्हारी ये टूटी फूटी सराय शानदार होटल में बदल जाएगी। सराय वाले की बातों में आकर करमू ने छड़ी घुमाई और वो छोटी सी टीन की सराय शानदार इमारत में बदल गई। सारा गाँव हैरान रह गया। करमू की खातिर मुदारत हुई। शानदार कमरे में रात को सुलाया गया और सोने में छड़ी भी पार हो गई। अम्मा ने कहा कि आज तो खाली हाथ ही चला आ रहा है, आज कोई जादूगर नहीं मिला। करमू बोला कि अम्मा आज तो मत पूछो, आज एक ऐसी चीज़ लाया हूँ कि तुम खुश हो जाओगी और हमारा यह टूटा फूटा झोपड़ा महल में बदल जाएगा। करमू ने बाहर निकलकर लाख छड़ी घुमाई लेकिन कुछ नहीं मिला। झोपड़ा जो था वो वैसा का वैसा ही रहा। ये देखकर अम्मा ने उसकी पीठ पर दो हाथ मारे और बोली कि कमबख्त, क्या तू अब अफीम भी खाने लग गया है, जो दिन दहाड़े ख्वाब देखने लगा है? बस अब मैं रोटी नहीं पकाऊँगी क्योंकि तुझे कोई मेहनत करनी ही नहीं है। तो करमू ऐसे में खुशामद करने लगा कि मेरी प्यारी अम्मा, बस आज मेरे लिए चार रोटियाँ पका और फिर कभी मैं तुझसे रोटी नहीं मांगूँगा क्योंकि आज मुझे चोर का पता लगाना है। तो आखिर अम्मा ने चार रोटियाँ पका दी और करमू रोटी लेकर कुएँ के मुंडेर पर जाकर पहुँच गया और फिर से वही कहने लगा कि एक खाऊं, दो खाऊं, तीन खाऊं या फिर चारों ही खा जाऊँ। तो ऐसे ही व्यर्थ करने लगा तो परिया आज बड़े ही गुस्से में बाहर निकली और कहने लगी कि तुम कौन हो और हमारे पीछे क्यों पड़ गए हो? हमें तो ये गलतफहमी हुई थी कि तुम कोई जिन या देव हो, लेकिन तुम तो मक्कार आदमी हो जो हमें परेशान कर रहे हो। हम तुम्हें जलाकर खाक कर देंगे। कर्मू खुशामद करने लगा कि नहीं नहीं परी रानी, मुझे सजा मत दो, मैंने कोई मक्कारी नहीं की है, मैं तो एक गरीब बेरोजगार आदमी हूँ। पहले दिन मैं अपनी रोटियों का हिसाब कर रहा था कि एक खाऊं, दो खाऊं, तीन खाऊं या फिर चारों खा जाऊँ, मगर तुम ही गलत समझी और अपनी मर्ज़ी से तमाम चीजें मुझे दे दी। अब आप आखिरी बार मेरी मदद कीजिए, मैं बहुत मुसीबत में पड़ा हूँ। आपने जो कुछ सामान मुझे दिया था उसे लेकर मैं एक सराय में रुका। वहाँ मैंने उन्हें आजमाया, लेकिन अगले दिन जब मैं घर जाकर अपनी अम्मी के सामने ये आजमाने लगता हूँ तो सारा जादू जैसे खत्म हो जाता है। पतीला जर्द पुलाव से नहीं भरता था, मेमने ने कोई सोने चांदी की मेघनियाँ नहीं की और छड़ी ने झोपड़ी को इमारत में नहीं बदला, और मैं इसी गुत्थी को सुलझाने आया हूँ।
आप मेरी मदद कीजिए। परी ने कुछ लम्हे सोचा और फिर बोली कि तेरे पीछे चोर लगा है, ये छोटा सा डब्बा ले जा और खबरदार खोलकर मत देखना। उसी सराय में रुकना जहाँ हर दफ़ा रुकते थे और डिब्बे को अपने सिरहाने रखकर सो जाना, उसके बाद तमाशा देखना। परिया करमू को एक डब्बा देकर वापस कुएँ में चली गई। करमू रोज की तरह रोटी खाकर लंबी तान सोकर सोया। मालिक तो बस इसी ताक में था। बड़ी इज़्ज़त और एहतराम के साथ करमू को वो अंदर ले गया। पुलाव जर्दा खिलाया और फिर पूछा कि भैया जी, आज आप क्या लेकर आए हो? करमू ने कहा कि आज तो मैं कुछ नहीं लाया, मुझे नींद आ रही है, मुझे सोने दो। सराय का मालिक करमू के हाथ में डिब्बा देखकर समझ चुका था कि यकीनन इस डब्बे में हीरे जवाहरात होंगे, इसीलिए भैया जी डब्बा खोलकर नहीं दिखा रहे हैं। जब करमू सोने के लिए लेट गया तो मालिक को यकीन हो गया कि करमू सो चुका है। उसने चुपके चुपके जाकर डब्बा सिराने से उठा लिया और वैसा ही डब्बा उसकी जगह पर रख दिया। करमू यह सब कुछ देख रहा था। उसकी समझ में अब आ चुका था कि घर जाकर ये चीज़ें काम क्यों नहीं करती है। इधर सराय के मालिक से सब्र तो नहीं हो सका। उसने वहीं पर वो डिब्बा खोला ताकि हीरे अपने कब्जे में कर ले, लेकिन डिब्बे में सोने चांदी की कुछ चीज़ों के बजाय एक सोने का बना हुआ हंटर निकला और उसके बाद फिर वो सराय के मालिक की खोपड़ी पर लगातार धड़ाधड़ वार करने लगा। सराय का मालिक चीखने और चिल्लाने लगा। करमू भी उठकर बैठ गया और उसने कहा कि अब आई तेरी अकल ठिकाने में, अब तू समझ ले कि चोरी और धोखा देने का अंजाम क्या होता है। चल जल्दी निकाल मेरा असली सामान। और वो सराय का मालिक कहने लगा कि मुझे बचाओ मुझे बचाओ, मेरी तौबा है, मेरे बाप मेरी तौबा है, अब मैं कभी भी चोरी नहीं करूँगा। ये लो अपना सामान, ये पतीला लो और ये मेमना और उसी के साथ ही वो छड़ी है और मेरी जान को बचाओ। करमू ने उस चाबुक से कहा, ऐ जादू के चाबुक, डिब्बे में चला और ये बताते जा कि मैं सजा के तौर पर इस आदमी को पहले की तरह गरीब कैसे करूँ, मुझे उसके लिए क्या करना होगा। चाबुक से आवाज़ आई कि जादू की छड़ी उल्टा घुमाओ, सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। और इतना कहकर उसने चाबुक डिब्बे के अंदर डाली और वहाँ से चला गया और डिब्बा उड़ता हुआ नज़रों से ओझल हो गया। करमू ने जादू की छड़ी उल्टी घुमाई तो सराय फिर से वही पुरानी वाली शक्ल में आ गई। सोने चांदी की मेघनियाँ मिट्टी और पत्थर के टुकड़ों में बदल गई। मियाँ करमू सारा सामान लेकर अपनी अम्मा के पास पहुँचा। अम्मा को जर्द पुलाव खिलाया और मेमने ने सोने चांदी की मेघनियाँ की और करमू का छोटा सा झोपड़ा शानदार इमारत में बदल गया। न सिर्फ़ गाँव में बल्कि आसपास के इलाकों में भी करमू की शोहरत फैल गई। दुनिया भर के चोरू चक्के, डाकू करमू के यहाँ चोरी करने की फ़िक्र में रहते। तो ऐसे में करमू के दिन और चैन रात की नींद हराम हो गई थी। पड़े पड़े पुलाव जर्दा खाने और चोरी के खौफ से और ना ही सोने से करमू की सेहत खराब होने लगी थी। जब हकीम कुछ नहीं कर सके और पैसा भी काम नहीं आया तो अम्मा ने समझाया कि बेटा, चैन और सुकून, सेहत और खुशी तब तक ही मयसर है जब तक इंसान मेहनत की रोटी खाता है। अभी भी देर नहीं हुई है। ये सारा जादू का सामान परियों को वापस कर दो और इसके बदले में कोई कारोबार करो, मेहनत करो। अल्लाह तुम्हारी खोई हुई सेहत और खुशियाँ लौटा देगा। मेहनत में ही बरकत है।
मेहनत की ही रोटी दिल को सुकून देती है। बात करमू की समझ में आ गई थी और उसने उसी वक्त जादू का सारा सामान, पतीला, मेमना और जादू की छड़ी सब ले जाकर वापस कुएँ में डाल दी। उसने छोटी मोटी तिजारत शुरू कर दी और अल्लाह ने उसे बरकत दी। कामयाबी और खुशहाली ने उसके कदम चूमे और अम्मा ने एक अच्छी लड़की देखकर उसकी शादी कर दी। तो ऐसे में करमू खुश है, मेहनत की रोटी खाता है और चैन की नींद सोता है। इसी वजह से प्यारे दोस्तों, आज की कहानी आपको कैसी लगी? उम्मीद करता हूँ कि आपको यह ज़रूर पसंद आई होगी।